Hello students, welcome to Narayana Learning Institute. Narayana Learning Institute ही आपका एग्जाम साथी है। तो ये वीडियो जो है रस छंद और अलंकार का पहला पार्ट है। इस वीडियो में आप सभी जानेंगे रस के बारे में, ठीक है, यानी कि रस कितने प्रकार के होते हैं, इसके कितने भेद होते हैं, इसके कितने अवयव होते हैं, ठीक है। जो जो आपके पार्ट में, यानी कि जो आपका अभी न्यू सिलेबस है, ठीक है, न्यू सिलेबस के अनुसार ही मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, जो आपके 2022 के एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो इसमें आप सभी उदाहरण परिभाषा से लेकर स्पष्टीकरण और लक्षण, उदाहरण सभी इस वीडियो में आप सभी को पता चलेगा। आपके जो चैप्टर में है, जो इस समय सिलेबस में है, वो पांच प्रकार के रस हैं। पहला जो है श्रृंगार रस है, ठीक है, पहला श्रृंगार रस है, दूसरा जो है वो है हास्य रस, तीसरा करुण रस और चौथा वीर रस, पांचवा जो है शांत रस, ठीक है। तो इन सभी के बारे में इस वीडियो में आप जानेंगे। तो कृपया अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक करना मत भूलिएगा, हाँ, और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं कि रस क्या होता है, ठीक है। अगर आपको परिभाषाएं पता होंगी तो आप अच्छे तरीके से पेपर में परफॉर्म कर पाएंगे, ठीक है। तो रस की परिभाषा जान लेते हैं। रस की जो परिभाषा है, रस की परिभाषा मैंने अपनी तरफ से बनाई है, ठीक है, जो मैंने प्रयोग किया था वही आपको मैं बता रहा हूँ, पूरा अपना अनुभव, ठीक है। तो इसकी जो परिभाषा है, स्थायी भाव, विभाव, अनुभाव तथा संचारी भाव, या जो संचारी भाव का दूसरा भी नाम होता है जिसका नाम है व्यभिचारी भाव के संयोग से रस की निष्पत्ति होती है। यानी कि जो इसके अवयव हैं, रस के जो अवयव हिस्से ही रस की उत्पत्ति होती है, ठीक है। यानी कि रस के जो अवयव हैं उन्हीं को मिला करके, यानी इन चारों चीज़ों को मिला करके रस की निष्पत्ति होती है। ओके, समझ में आ गया। अब जान लेते हैं इनके अवयव के बारे में, जैसे कि स्थायी भाव, विभाव, अनुभाव तथा संचारी भाव, इन सभी के बारे में जान लेते हैं। तो सबसे पहला जो हमारा है वो है स्थायी भाव, ठीक है। पहला जो है वो है स्थायी भाव। स्थायी भाव का मतलब होता है जो प्रधान भाव होता है, ठीक है, जो प्रधान भाव होता है वही क्या होता है, स्थायी भाव होता है, ठीक है। यानी कि जो मेन होता है, अगर इंग्लिश में समझें तो मेन होता है, वही जो मेन भाव होता है वही स्थायी भाव होता है। अब बात कर लेते हैं विभाव के बारे में। भाव के जो कारण होते हैं उन्हें ही विभाव कहते हैं, यानी कि जो कारण होते हैं, ठीक है, जो भी कारण होते हैं, ठीक है, कारण होना ही मेन इनका, अगर जो भी भाव के कारण, ठीक है, जो भाव का कारण होता है वही विभाव होता है। और विभाव जो होता है विभाव के भी तीन भाग होते हैं, ठीक है। पहला जो होता है, पहला जो होता है आलंबन, पहला आलंबन, और जो दूसरा होता है वो होता है आश्रय, ठीक है, और जो तीसरा होता है वो होता है उद्दीपन, ठीक है। अगर आलंबन की बात करें तो आलंबन ये होता है कि जैसे कि जिन व्यक्तियों या पात्रों के आलंबन यानी कि जिनके सहारे, आलंबन का मतलब होता है सहारे से स्थायी भाव उत्पन्न होते हैं, यानी कि जिनके सहारे से, ठीक है। आलंबन का मतलब जिनके सहारे से स्थायी भाव यानी कि जो प्रधान भाव, जिनके सहारे से ये प्रधान भाव जो होता है उत्पन्न होता है उसे आलंबन कहते हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं आश्रय के बारे में। आश्रय मतलब होता है कि जैसे किसी जो भी व्यक्ति हो उसके मन में जो अगर भाव उत्पन्न हो रहा है, ठीक है, या कविता पढ़ रहा है या कोई पाठक है, ठीक है, या कहीं पर वो युद्ध लड़ रहा है, या वो कहीं पर श्रृंगार रस में अगर बात कर लें तो जैसे कि रति, रति जो है उसके मन में अगर उत्पन्न हो रहा है ये रति नामक भाव, तो वो क्या हो, जिसके मन में उत्पन्न होता है भाव वो आश्रय होता है, ठीक है। यानी सीधे कहने का मतलब होता है जिसके मन में भाव उत्पन्न होता है वही आश्रय होता है, ठीक है। बाहरी चीज़ें होती हैं, ठीक है, बाहरी चीज़ों को जब देखने से जो भाव उत्पन्न होता है यानी कि जो बाहरी चेष्टाओं और बाह्य वातावरण को ही उद्दीपन कहते हैं, ठीक है। जो बाहरी यानी कि जो वातावरण में होता है उसे उद्दीपन कहते हैं। जैसे कि चांदनी, जैसे चांदनी रात की बात की गई तो चांदनी वहाँ पर हो गया उद्दीपन विभाव, ठीक है। चांदनी, चांद और रात्रि, इस तरीके के भाव जो होते हैं उद्दीपन होते हैं, ठीक है, जो वातावरण से लगभग रिलेटेड होते हैं। अब बात कर लेते हैं अनुभाव के बारे में, ठीक है। अनुभाव के बारे में ये होते हैं आंतरिक मनोभावों को बाहर प्रकट करने वाली शारीरिक चेष्टा जो होती है वो अनुभाव कहलाती है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं संचारी, जो संचारी भाव होता है, संचारी भाव यानी कि जो स्थायी भाव के साथ साथ आते जाते रहते हैं, ठीक है, उन्हें ही हम संचारी भाव कहते हैं। जैसे कि अगर एग्जाम्पल की दृष्टि से लें तो जैसे कि हर्ष हो गया, आवेग, किसी के मन में आवेग हो गया, हर्ष, उत्साह, ठीक है, उत्साह हो गया, और चपलता, ठीक है, चपलता, चंचलता, प्रसन्नता, ठीक है, प्रसन्नता, इस तरीके की जितनी भी चीज़ें होती हैं वो संचारी भाव में आती हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं इनके भेद के बारे में। देखिए वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी लेकिन इसमें आपको पूरा समझ में आ जाएगा, ठीक है। ये इसका जो है part 1 है, ठीक है। इसके बाद भी वीडियो आएगी 2-3 दिन बाद, तो उसे भी 3 पार्ट बनेंगे, दूसरा पार्ट एक दिन बाद, फिर तीसरा पार्ट एक दिन बाद, ठीक है। इस तरीके के पार्ट आते रहेंगे।
तो रस का जो भेद होता है, रस के जो भेद होते हैं वो दस होते हैं, ठीक है। अगर इनका नाम बताऊं तो नाम लिखने में बड़ी देरी हो जाएगी, इसलिए मैं बता देता हूं, ऐसे सुन लीजिए। जैसे कि श्रृंगार रस हो गया, ठीक है, श्रृंगार रस एक, और जो दूसरा हास्य रस, फिर तीसरा करुण रस, चौथा वीर रस, पांचवा रौद्र रस, और छठा भयानक रस, ठीक है, और सातवां वीभत्स रस, और आठवां जो हो गया अद्भुत, और नौवां जो हो गया शांत रस, और दसवां जो हो गया वो क्या हो गया वात्सल्य, ठीक है, वात्सल्य, वात्सल्य रस। ये मिलाकर टोटल दस आपके रस होते हैं, ठीक है। अब आपके जो चैप्टर में है इस समय जो आपको पढ़ना ही पढ़ना है, ठीक है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट बनता है, इसे आपको पढ़ना ही है, आपको रट लेना है। ये जो होते हैं ये टोटल कितने इसमें से रस छंद और अलंकार से टोटल छः अंक के पूछे जाते हैं, ठीक है। इसमें से आपको छः अंक मिलेंगे। अगर रस से बात करें तो रस से आपको दो अंक मिलने वाले हैं, ठीक है। ये दो अंक की वीडियो है। श्रृंगार रस जो है ये हर साल लगभग पूछा जाता है। श्रृंगार रस की बात करें तो मैंने परिभाषा अपने मन से बनाई है, कहीं से टीपी नहीं है, ठीक है। तो मैंने आपको सरलता से प्रदान करने के लिए ये चीज़ें बनाई हैं। तो श्रृंगार रस जो है वो है रति नामक, ठीक है, रति नामक स्थायी भाव, विभाव, अनुभाव तथा संचारी भाव के संयोग से श्रृंगार रस की निष्पत्ति होती है। ये हो गई श्रृंगार रस की परिभाषा, ठीक है। श्रृंगार रस जो होता है इसमें दो भेद होते हैं, एक संयोग श्रृंगार और एक वियोग श्रृंगार, जिसे विप्रलम्भ श्रृंगार भी कहते हैं। अब बात कर लेते हैं सबसे पहले संयोग रस की। जो संयोग श्रृंगार है, ठीक है, जब नायक नायिका के मिलन या संयोग का वर्णन किया जाता है तो वहाँ संयोग श्रृंगार होता है। इसका उदाहरण जो है, दूल्हे श्री रघुनाथ बने दुलही श्री सुंदरी मंदिर माही, गावत गीत सबई मिली सुंदरी वेद जुवा जुरी विप्र पड़ाही, राम को रूप निहारत जानकी कंकन के नग की परछाही, याते सबई सुधि भूल गई कर टेकी रही पल टारत नाही, ठीक है। पल यानी कि जो पल है, यानी कि जो समय है वो टरता नहीं है, जब जब एक दूसरे का संयोग होता है, ठीक है, आप समझ सकते हैं। जब यहाँ पर राम और सीता मैया की बात हो रही है, जब वो गए थे धनु धनुष तोड़ने, ठीक है, तो वहाँ पर जब इनका मिलन हुआ था तब वहीं की ये बात है, ठीक है। अब आपको समझ में आ गया कि ये कहाँ की बात है, तो अब आप समझ सकते हैं कि संयोग श्रृंगार इसे ही कहते हैं, ठीक है, यानी कि जहाँ पर नायक और नायिका मिलते हैं। मेन इसमें से आपको नंबर तभी मिलेंगे अगर आप इसकी सिर्फ इसकी जो होती है परिभाषा अगर आप लिख देंगे तो केवल एक नंबर मिलेगा, और एक नंबर जो होता है वो इसका मिलता है, यानी कि total one plus one is equal to two अंक तभी मिलते हैं जब आप परिभाषा स्पष्टीकरण सहित आप उदाहरण सहित लिखते हैं तब, ठीक है।
तो इसका जो स्पष्टीकरण है पहले जान लेते हैं, ठीक है। इसका स्पष्टीकरण मेन होता है, तो स्पष्टीकरण आपको इसी तरीके से लिखना है। अगर आपको इसको पीडीएफ ही चाहिए तो आप टेलीग्राम चैनल पर जा सकते हैं, वहाँ पर ज्वाइन करिए, ठीक है। वहाँ पर आप डाउट भी पूछ सकते हैं हमारे ग्रुप से, ठीक है। तो आप वहाँ पर जाइए ज़रूर, वहाँ से आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि इसका स्पष्टीकरण। स्पष्टीकरण का मतलब होता है कि उसके बारे में पूरा तरीके से उसका जो है पोस्टमार्टम कर देना। जैसे कि इसका स्थायी भाव, आलंबन, उद्दीपन, अनुभाव, संचारी भाव, इस तरीके से सब चीज़ें लिखना। स्थायी भाव जो है इसका रति है। आलंबन जो है, आलंबन में जो होता है विषय और आश्रय होता है, ठीक है। इसमें जो है विषय, विषय जो है राम है और आश्रय सीता जी। उद्दीपन राम का नग में पड़ने वाला प्रतिबिंब, जो राम का नग में पड़ता है प्रतिबिंब वही। अनुभाव हाथ टेकना, हाथ टेकना इसका अनुभव है। संचारी भाव हर्ष एवं जड़ता, जो प्रेमी होते हैं जब वो मिलते हैं तो उनमें जड़ता भी आ जाती है, जब तक नज़र जल्दी से हटाते नहीं, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं। तो ये हुआ आपका संयोग श्रृंगार। अब बात करते हैं वियोग श्रृंगार की। तो यह है वियोग श्रृंगार। जब नायक नायिका के एक दूसरे से बिछड़ने का वर्णन किया जाता है तो वहाँ वियोग श्रृंगार होता है। इसका जो उदाहरण है वो बहुत ही छोटा है, ठीक है, इसे बड़ी मेहनत से ढूंढा है, तो वीडियो को जरूर लाइक कर देना। हूँ ही बोरी विरह बस, कई बोरों सब गाँव, कहाँ जानिए कहत हैं शशि ही सीत कर नाव। इसका स्पष्टीकरण में स्थायी भाव इसी तरीके से आपको लिखना है पूरा टोटल, ठीक है। तो परिभाषा आपको ज़्यादा रटनी नहीं है, बस अगर मिलन का बात हो रही है तो वहाँ पर संयोग श्रृंगार, अगर वियोग की बात हो रही है तो यहाँ पर बिछड़ने की बात होगी, ठीक है, नायक नायिका के बिछड़ने की बात होगी। तो स्पष्टीकरण इसका देख लेते हैं। स्थायी भाव जो है रति है, विभाव में जो आलंबन है प्रियतम यानी कि जो नायक है, आश्रय जो है विहरणी यानी कि जो नायिका है, उद्दीपन जो है चंद्रमा और चांदनी है, ठीक है। देखिए यहाँ पर आ गया ना वही बात, चंद्रमा यानी कि ये वातावरण से रिलेटेड है, ठीक है, ये वातावरण से रिलेटेड है। इसका जो अनुभाव है चौथा नंबर अश्रु और स्वेद। अश्रु का मतलब होता है कि जो आपके आंखों से आंसू निकलते हैं, ठीक है, आंसू। और स्वेद, स्वेद मतलब होता है कि पसीना। संचारी भाव यहाँ पर विषाद और आवेग है, एक दूसरे में आवेग है मिलने का, और विषाद यानी कि दुख भी है थोड़ा बिछड़ने का, इसीलिए यहाँ पर संचारी भाव में ये दोनों चीज़ें विषाद और आवेग आदि। दूसरा जो है हास्य रस। अब पहला खत्म हुआ कौन सा, जो होता है श्रृंगार रस। श्रृंगार रस में दो भेद होते थे, ठीक है, जो मैंने आपको डिस्कस किया। अब बात कर लेते हैं हास्य रस की। हास्य रस जो है दूसरा हमारा है। हास्य रस की परिभाषा, हास नामक स्थायी भाव, विभाव, अनुभाव तथा संचारी भाव के संयोग से हास्य रस उत्पन्न होता है।
इसमें मैंने बहुत ही सरल जो है उदाहरण लिया है। नाना वाहन नाना बेसा बिहसे शिव समाज निज देखा, को मुखहीन विपुल मुख काहू बिन पद कर को बहु पद बाहू। ठीक है, तो ये बहुत ही जो है सरल है। ठीक है, ये बहुत ही सरल इसका एग्जाम्पल मैंने लिया है, इससे ज़्यादा बढ़िया जो है एग्जाम्पल और पर भी आपको नहीं मिलेगा। ठीक है, तो अब बात कर लेते हैं इसके स्पष्टीकरण के बारे में। ठीक है, स्पष्टीकरण इसका बहुत ही ज़रूरी होता है। इसका जो स्थायी भाव है वो हास है, और विभाव में अगर आलम्बन, आश्रय, उद्दीपन, ठीक है, इसमें तीन चीज़ें ऐसे आपको लिखनी है। निज आलम्बन जो है शिव समाज है, आश्रय स्वयं शिव जी हैं, उद्दीपन विचित्र वेशभूषा। ठीक है, यहाँ पर मतलब एक विचित्र वेशभूषा, यहाँ पर जो बात हो रही है शिव जी के विवाह के बारे में बात हो रही है, शिव जी के विवाह के बारे में बात हो रही है। वो किस तरह के वस्त्रों को धारण किए थे, तो वो एक विचित्र वेशभूषा जो है धारण किए हुए थे, इसीलिए यहाँ पर उद्दीपन विचित्र वेशभूषा बताई गई। अनुभाव जो है शिव जी का हंसना है। संचारी भाव अगर रोमांच, जानते हैं आप शादी में रोमांच रहता है, हर्ष रहता है, चापल्य रहता है, इधर उधर कहीं गया, आप भूतों की कहानी ये तो आप सुने ही होंगे। ठीक है, तो ऐसे तरीके से आप बनाकर लिख सकते हैं। कॉपी में बहुत और अच्छा बेहतर करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं, अतः यहाँ हास्य रस की उत्पत्ति हुई है। ठीक है, तो ये खत्म हुआ हमारा हास्य रस। अब आगे बढ़ते हैं, तीसरा नंबर जो है वो है करुण रस। करुण में होता है जो शोक नामक स्थायी भाव, विभाव, अनुभाव तथा संचारी भाव के संयोग से करुण रस की निष्पत्ति होती है। मैंने जो परिभाषा बनाई है एकदम टॉप लेवल की बनाई है। ठीक है, ये टॉप लेवल की परिभाषा है, इसे कोई काट नहीं सकता है एकदम। बस आपको इसका स्थायी भाव याद रखना है, बाकी आपको विभाव, अनुभाव तथा संचारी भाव परिभाषा में ऐड कर देना है। ठीक है, तो मेरे हृदय के हर्ष हाँ अभिमन्यु अब तू है कहाँ, यानी कि इसकी जो माता जी हैं अभिमन्यु की, जो द्रौपदी जी हैं, वो इसमें विरह यानी कि शोक कर रही हैं अभिमन्यु को खोने में। ठीक है, तो यहाँ पर जो है दो लोगों की बात हो रही है, अभिमन्यु और द्रौपदी जी की। तो इसमें जो स्थायी भाव होगा वो शोक होगा, और आलम्बन जो होगा अभिमन्यु का मृत शरीर होगा, आश्रय द्रौपदी जी हैं, उद्दीपन शोकाकुल वातावरण। ठीक है, अगर इसमें अनुभाव की बात करें तो रोना और विलाप करना ये अनुभाव है। संचारी भाव द्रौपदी जी का अभिमन्यु को याद करना, इस तरीके के जो भाव उत्पन्न होते हैं उन्हें संचारी भाव होते हैं। ठीक है, अब बात कर लेते हैं हम वीर रस की। वीर रस तो बहुत ही एकदम जज्बा पैदा कर देता है वीर रस। वीर रस यानी कि यहाँ पर आप बस इतना ही लिख दीजिए, उसके आगे डॉट डॉट, यानी कि यही सब लिखना। अगर उदाहरण की बात करें तो आप यहाँ पर ज़रूर वो चीज़ लिख सकते हैं, जैसे कि कई प्रकार के गाने हैं उनको भी आप लिख सकते हैं, लेकिन वही गाने लिखें जो शुद्ध हों, जो ज़्यादा अच्छे हों, देशभक्ति हों, उनको भी आप लिख सकते हैं। जैसे कि वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो, इस तरीके के भी आप एग्जाम्पल लिख सकते हैं। लेकिन मैं आपको एक नया आयाम देने के लिए ये एग्जाम्पल लिया हुआ हूँ। अगर आप जो है अलग औरों से अलग करेंगे तभी एग्जाम जो एग्जामिनर होगा, अगर आपकी कहीं एक चीज़ दो चीज़ गलती भी मिलेगी तो उसका भी नंबर वो दे देगा। ये मेरा अनुभव है, ठीक है। मैंने जो Hindi में है वो 92 गेन किया था, ठीक है, अपने दम पर, ठीक है, अपने दम पर 92 मार्क जो है वो गेन किया था अपने दिमाग से पढ़ करके, ठीक है। कि वही चीज़ें स्ट्रेटेजी जो है मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो ध्यान से सुनिएगा। उदाहरण जो है इसका, चढ़त तुरंग चतुरंग साज शिवराज, चढ़त प्रताप दिन दिन अति जंग में, भूषण चढ़त मरहट्टन के चित्त चाव, खग खुली चढ़त है अरिन के अंग में। अब बात कर लेते हैं इसकी स्पष्टीकरण के बारे में। स्पष्टीकरण स्थायी भाव जो है उत्साह ही हो गया। वीर रस का जो स्थायी भाव होता है उत्साह होता है। आलम्बन औरंगजेब व तुर्क, यहाँ पर औरंगजेब और तुर्कान के बीच जो है लड़ाई हो रही है, इसी का वर्णन किया गया है। आश्रय जो है पाठक या योद्धा हो जाएंगे, ठीक है। उद्दीपन शत्रु का भाग जाना या मरना, ये हो जाएगा उद्दीपन। और अनुभाव घोड़ों का चढ़ना, सेना सजाना, तलवार चलाना, ये क्या हो गया, अनुभाव हो गया। संचारी भाव उग्रता, क्रोध, हर्ष, उत्साह आदि, इस तरीके के जो भाव हैं वो संचारी भाव होते हैं। ओके, अब हमारा जो पांचवा पांचवा जो प्यारा सा एक रस है, शांत रस बचा हुआ है। शांत रस जो होता है निर्वेद नामक स्थायी भाव, विभाव, अनुभाव तथा संचारी भाव के संयोग से शांत रस की निष्पत्ति होती है। उदाहरण मैंने यहाँ पर बहुत ही स्मॉल लिया है, इसे आपको याद करने में बहुत ही सरलता होगी। ये चीज़ें बहुत ही मेहनत से पाई जाती हैं, ठीक है, बहुत ही मेहनत से पाई जाती हैं। तो मैंने आपके लिए मेहनत की है, तो आप मेरे लिए भी मेहनत करें, अपने जितने भी दोस्त हैं उनको भी बताएं, ठीक है, कि Narayana Learning Institute ही आपका एग्जाम साथी है। तो इसका उदाहरण जो है बहुत ही प्यारा सा है। मन मस्त हुआ फिर क्यों डोले, हीरा पायो गांठ गठियायो, बार बार वाको क्यों खोले। यहाँ पर जो बातें की गई हैं वो भक्ति के बारे में बात की गई है, यानी कि ईश्वर और एक भक्त के बीचों की ये बातें हैं, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं। तो अगर स्पष्टीकरण की बात करें तो स्पष्टीकरण में आपको ये सारा क्लियर हो जाएगा। तो स्थायी भाव जो है वो निर्वे निर्वेद है, आलम्बन जो है ईश्वर है, आश्रय कवि या पाठक है। जब कवि लिख रहा होगा तब ये चीज़ें उनके लिए हैं, लेकिन जब आश्रय यानी कि आप जब इसे पढ़ रहे होंगे तब ये आश्रय आप पाठक खुद हो जाएंगे, ठीक है। अगर एक चीज़ आपको बता दूं एक्स्ट्रा, ठीक है, एक आप चीज़ एक्स्ट्रा बता देता हूँ। एक्स्ट्रा जो एक चीज़ है कि अगर आपको आश्रय कहीं पर नहीं आता है, ठीक है, नहीं समझ में आता है किसी एग्जाम्पल में, तो वहाँ पर आप पाठक या कवि लिख सकते हैं, ठीक है। ये आपके लिए प्लस पॉइंट हो गया। उद्दीपन जो है इसका ईश्वर भक्ति व सुरम्य वातावरण। अनुभाव जो है भक्ति में लीन होना या गाना, यानी कि किसी भी भजन को गाना, इस तरीके के अनुभाव होते हैं, ठीक है।
अगर संचारी भाव की बात करें तो संचारी भाव प्रसन्नता, विस्मय आदि इस तरीके के जो भाव हैं संचारी भाव है। आपका जो है रस का पार्ट जो है वो समाप्त हुआ, यानी कि part 1 जो है समाप्त हुआ। अब एक दो दिन बाद मैं पार्ट 2 अपलोड करूंगा, जिसमें आपको बताया जाएगा छंद के बारे में, ठीक है, जिसमें आप छंद के बारे में जानेंगे और इसी तरीके से इससे भी और बेहतर मैं कोशिश करूंगा कि आपको बताऊं, ठीक है। तो ये जो सिलेबस है ये न्यू सिलेबस है जो यूपी बोर्ड एग्जामिनेशन 2022 के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आपसे एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और इसी तरीके के कंटेंट को पाने के लिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक।